सल्मान खान अक्सर अपनी लव लाइब की बज़े से सुर्खियों में चाहे रहते हैं इस बात से तो सब वाकिफ है कि इस एक्टर का नाम बॉली बुट की कई हसीनाओं के साथ चुड़ चुका है सल्मान खान के लाइब में कई एक्टरस peng आई और गई लेकिन एक एक्टरस के साथ तो साधी तकी बात पहुच गई थी आप समझी गnın गहेंガे कि जिस एक्टरस के हम बात कर रहे हैं वो है संगीता विझलानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक संगीता बिजलानी और सल्मान खान के साधी के कार्ट्स भी छप गए थे लेकिन आखरी मौके पर दोनों ने साधी से इनकाय कर दिया थे संगीता के बाद सल्मान की लाइफ में एशरिया राय, कटरीना कैप और कई एक्ट्रेसे आई लेकिन क्या आप जानते हैं कि सल्मान खान इन से नहीं बलकि किसी और एक्ट्रेस से साधी करना चाहते थे यहां तक कि सल्मान खान शादी का रिष्टा लेकर इस एक्ट्रेस के घर भी पहुंच गए थे तो चलिए आज आपको बताते हैं कि सल्मान कान की लव लाइफ से जुड़ा एक किस्सा जिसके बारे में जारा लोग नहीं जानते हैं हम बता देते हैं कि जिस एक्ट्रेस की बात हो रही है वो और वोई नहीं जुही चावला हैं जुही की मुस्कान पर तो कोई भी फिदा हो सकता है सालों बाद भी इस एक्ट्रेस की जवरदस पैन फालोईंग है सल्मान खान ने अपने कुराने इंटर्विव में इस बात का खुलासा किया था कि वाद जुही चावला को काफी पसंद करते थे इतना ही नहीं बलकि सल्मान खान तो जुही चावला का हाथ मांगने सीधे उनके घर पहुंच गए थे लेकिन जब सल्माण ने एक्टरस के पिता से शादी की बात की तो उन्हें रिजेक्ट कर दिया गैसी अगर बात करें जुही चावला की तो इस एक्टर ने साल 1995 में बिजनेस में जै महता से शादी कर ली थी इस एक्टरस ने जब शादी रचाई तो वा अपने करियर के पीक पर थी एक रिपोर्ट के मुताबिक जै महता और जुही चावला की पहली मुलाकात राकेश रोशन ने करवाई थी हाला कि आपको यह जानकर हैरानी होगी कि चोरी चुपके से शादी रचाई थी और करीबन 6 सालों तर अपने सादी को सिक्रेटर था जुही चावला और जै महता की शादी के बारे में लोगों का तब पता चला जब यह एक्टरस पहली बार प्रेगनेंट हुई थी